हाय प्रेग्नेंट मॉम्स, प्रेगनेंसी में अपने खान पान में विशेष सावधानियाँ रखनी ज़रूरी होती हैं, क्योंकि एक माँ पूरी तरह जिम्मेदार होती है अपने गर्भ में पल रही नन्ही सी जान की। तो आज मैं आपको एक ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रही हूँ जो बहुत ही अच्छी होती है प्रेगनेंसी में। इसके बहुत सारे फ़ायदे होते हैं इसको खाने से। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना वीडियो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ मैं आपका अपने चैनल helpinghousewife में। सबसे पहले कमेंट में जाकर जय माता दी ज़रूर लिखिए, जिससे माता रानी की कृपा आपके ऊपर और आपके बेबी के ऊपर बरसती रहे। मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो बात करते हैं अपने वीडियो के बारे में, अपने टॉपिक के बारे में, तो वो है मखाना। मखाने की तासीर ठंडी होती है, फिर भी गर्भवती महिला इसका सेवन आसानी से कर सकती है। मखाने को अक्सर व्रत में इस्तेमाल किया जाने वाला ड्राई फ्रूट माना जाता है, लेकिन इसमें बहुत सारे पोषक तत्व भी होते हैं, जिससे शिशु का विकास होने में मदद मिलती है। इसमें protein, carbohydrate, calcium, fibre, fats इनकी मात्रा बहुत ही ज़्यादा होती है। इसके अलावा मखाने में iron, magnesium, phosphorus, vitamin, sodium, zinc भी काफ़ी प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। गर्भावस्था में मखाना खाने से गर्भवती महिला व शिशु को बहुत सारे लाभ हो सकते हैं। इसके सेवन से मस्तिष्क व रीढ़ की हड्डी का विकास अच्छे से होता है। फॉलिक व आयरन की मात्रा भी बहुत होती है इसमें। इसके सेवन से एनीमिया व खून की कमी का खतरा कम हो जाता है। जैसे प्रेगनेंसी में इसका सेवन फ़ायदेमंद होता है, वैसे भी वैसे ही आफ्टर डिलीवरी भी इसका सेवन फ़ायदेमंद होता है। आफ्टर डिलीवरी महिलाओं को कमर दर्द व जोड़ों में दर्द में मखाना खाने से मदद मिलती है। आफ्टर डिलीवरी इसका सेवन अवश्य करें। काफ़ी महिलाओं को प्रेगनेंसी में अनिद्रा की समस्या होती है, तो अनिद्रा की समस्या में भी यह काफ़ी लाभकारी होता है। घबराहट, बेचैनी, प्रेगनेंसी में ये सब चीज़ें लगी रहती हैं। इसमें भी मखाना काफ़ी मदद करता है, काफ़ी सहायता देता है इनसे उभरने में भी, और काफ़ी प्रचुर मात्रा में ये हमें फ़ायदा देता है। जो प्रेगनेंसी में महिलाओं को काफ़ी कमज़ोरी बनी रहती है, मॉर्निंग सिकनेस रहती है, तो वह कमज़ोरी को भी यह दूर करता है। मखाने के सेवन करने से बहुत ही हमें लाभ होता है।
मखानों में कैल्शियम व विटामिन डी भरपूर मात्रा में होने के कारण प्रेगनेंसी में हड्डियाँ व बेबी की हड्डियाँ भी बहुत मजबूत रहती हैं और बेबी बेबी की ग्रोथ में काफ़ी मदद मिलती है। आपको एक सीमित मात्रा में मखाने का सेवन करना चाहिए। ज़रूरत से ज़्यादा मखाने के सेवन से आपको पेट दर्द की शिकायत हो सकती है। तो आपके मन में तुरंत यह क्वेश्चन आ गया होगा कि मखाने की सीमित मात्रा क्या है, हमें डेली कितने मखाने खाने चाहिए प्रेगनेंसी में। तो मैं बता दूं आपको कि प्रेगनेंसी में आपको डेली 25 से 30 ग्राम मखाना या 2-3 मुट्ठी मखाने का सेवन आप कर सकती हैं। और आप मखाने को कैसे खा सकती हैं, किस तरह से, जैसे आपको पसंद हो। मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आप कैसे खा सकती हैं। आप मखाने को नमक और घी में कढ़ाई में थोड़ा सा भून कर भी खा सकती हैं। उसमें आप सेंधा नमक डाल लीजिए, अच्छा घी डाल लीजिए, देसी घी। थोड़ी देर उसको कढ़ाई में ऐसे ही भूनते रहिए, चलाते रहिए, तब तक वो थोड़े से क्रंची हो जाते हैं, तब आप उसका सेवन कर सकती हैं। ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। दूसरी तरह आप मखाने का आटा बनाकर उसकी रोटी बना के खा सकती हैं। तीसरे, आप मखाने की खीर बना के खा सकती हैं। इसके अलावा आपको जैसे भी मखाने पसंद हो आप मखाने को यूज़ कर सकती हैं। अगर आपको प्रेगनेंसी में कोई भी कॉम्प्लिकेशंस हैं तो मखाना खाने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए प्रेगनेंसी से रिलेटेड, हाउसवाइफ से रिलेटेड व बच्चों से रिलेटेड वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you, thanks for watching.